नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है सर। आज मैं इस खबर को आपको दिखाने वाला हूं, ये संबंधित है पूर्वी चंपारण जिला के मेहसी प्रखंड अंतर्गत कटहाँ पंचायत से, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं उसी पंचायत के निवासी सुनील कुमार जी। और आप दर्शकों को बता दें कि यह सक्रिय समाजसेवी हैं, युवा हैं और वर्तमान समय में जैसी जानकारी मिल रही है यह पंचायत चुनाव 2021 में उम्मीदवार के रूप में भी आने वाले हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है। ऐसे मैं इनसे पूछकर आपको जरूर विस्तार में बताऊंगा। साथ साथ मैं दर्शकों को बता दूं कि कार्यक्रम पूरा का पूरा सामाजिक है और इस कार्यक्रम के अंतर्गत मैं इनसे पूछकर समझकर यह जानने का प्रयास कर रहा हूं कि इनका पंचायत कटहा जो है वो कितना विकसित हुआ है और आगे आने वाले समय में क्या संभावनाएं हैं जिस पर कि ये काम करने वाले हैं। मैं दर्शकों को ये भी बता दूं कि पिछली बार उम्मीदवार के रूप में इनके पिताजी आए थे यहाँ पर और उन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया था, पर ही कम मतों से मतों के अंतर से यह विजय नहीं हो पाए थे, लेकिन समाज में लगातार सक्रिय रहे। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे कार्यक्रम में।
धन्यवाद सर।
जी सुनील जी, मैं सबसे पहले आपसे जानने का प्रयास करता हूं कि आपका पंचायत जो 20 वर्ष में पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत हर पाँच वर्ष में मुखिया जी का चुनाव हुआ, सरकार योजनाएं भी लेकर आई, कितना विकास हुआ है उन सारी योजनाओं के माध्यम से आपके पंचायत की?
हमारे पंचायत में सबसे ज़्यादा अगर विकास हुआ है तो सिर्फ जो भी प्रतिनिधि वहाँ जीते हैं, और भविष्य में ऐसा नहीं हो जो लोग आज गरीबी के नाम पर, बहुत सारे नाम पर गरीब भी जीते तो वही वो भी लूटे, अच्छे भी जीते तो वही किए। हर एक लोग अपना पूंजी बनाने के चक्कर में ही समाज को गर्त में ढकेलते जा रहे हैं। अब सबसे पहला काम है वहाँ पर कि जो भी पंचायत का आज जो स्थिति परिस्थिति बना हुआ है उसका सर्वे सर्वा जिम्मेवार वहाँ का मुखिया होते हैं,
हम्म हम्म
जो कि हर एक चीज़ में सबसे बड़ी चीज़ करते हैं क्या ये लोग कि हर एक चीज़ में कमीशन सेट करते हैं, चाहे वो नल जल हो, चाहे वो वृद्धा पेंशन हो, चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे आवास हो, चाहे कोई भी ऐसा फंड हो, सरकार का फंड है, वो पैसा उनका नहीं होता है, लेकिन उसमें वो लोग अपना हक बना लेते हैं कि हमको लेना कितना है, और इसको पहुंचाने के लिए वो लोग वार्ड के साथ मिल जाते हैं और कोई काम को वो लोग ढंग से होने नहीं देते हैं, अपना कमीशन सेट करते हैं और पैसा लेने का ही काम करते हैं। और जनता आज भी उसी हालत में है जिस हालत में आज से बीस साल पहले थी, और अभी भी वही हाल है।
जी तो एक बात बताएं सुनील जी कि इस तरह की जब समस्या है तो आप समाज में किस तरह से इसको मतलब अपना अपना क्या कुछ कर रहे हैं इसको निदान के लिए अपने माध्यम से, या चूंकि आपके पिताजी पिछली बार चुनाव में आए तो वो उनका भी दायित्व तो बनता है, चूँकि विपक्ष में रहे, लोगों को उन्होंने प्यार दिया, 600 से कुछ ज़्यादा वोट ही आए आपको, तो उन्होंने क्या किया आपके परिवार से, क्या क्या हुआ उनकी मदद के लिए इस परिस्थिति में?
जो भी लोग हमारे सामने मदद के लिए आए, उनको हम लोगों ने मदद किया है, चाहे वो जिस काम के लिए आए हों, जैसा भी काम हो, उनका हमने मदद किया है। वो चीज़ हम मुँह से बोल करके अपने से हम अपना बड़ाई नहीं कर सकते हैं, वो चीज़ आपको जनता खुद पर खुद बता देगी कि हमने क्या किया है।
जी।
और रह गई बात कि आगे हम क्या करेंगे, तो सबसे पहला काम हम यही करेंगे कि सारे ही कमीशन खोरी को बंद करेंगे, चाहे ये डीलर का कमीशन हो, चाहे ये टीचर का हो, खिचड़ी का हो, चाहे जो भी हो, आंगनबाड़ी केंद्र से भी मुखिया लोग कमीशन लेते हैं, ये सारे चीज़ को हम बंद करेंगे और सारे को सिस्टम से चलाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। तो सुनील जी, आप जो ये बात कर रहे हैं तो इतना गंभीर आरोप है, ये आरोप जो आप कह रहे हैं कि हर जगह कमीशन है, इसको लेकर कभी आपने भी व्यक्तिगत तौर पर संबंधित अधिकारी पदाधिकारी को सूचित किया है या उसे बड़े ऊपर के जनप्रतिनिधि को भी किस तरह की हमारी समस्या हमारे पंचायत में है, लिखित तौर पर कहेंगे तो?
नहीं, लिखित तौर पर नहीं हुआ है, कुछ जगह हमने इसका विरोध भी किया है, लेकिन विरोध करने के बाद भी इसका कोई ठोस परिणाम निकल करके नहीं आया।
हम्म।
इसमें ये बहुत तरह से एक बार डीलर के लिए भी हमारे पिताजी अनशन किए थे, लेकिन उसका भी कोई खास निर्णय निकल करके नहीं आया। अधिकारी लोग भी बिक जाते हैं, बिकते हैं, और ये लोग जो है कि उन्हीं के दम पर ये सारे सिस्टम को जो है कि बर्बाद करके रखे हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक। तो आपकी नज़र में इसका निदान अब बताएँ क्या होगा? क्या लगता है कि अब इसका निदान निकल पाएगा?
बिल्कुल निकलेगा। अगर मुखिया ईमानदार हो जाए तो पंचायत में एक रुपया का किसी को औकात नहीं है कि चोरी करके दिखा दे, चाहे वो डीलर हो, सौ ग्राम अनाज चुरा करके दिखा दे, उसको हम फुल गारंटी देते हैं कि अगर मैं पंचायत का चुनाव अगर जीतता हूँ तो किसी भी डीलर को औकात नहीं हुआ कि सौ ग्राम भी चुरा करके दिखा दे।
हम्म। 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 तो इसके लिए आपने पूरी पुख्ता तैयारी की है जो जो इस तरह से आप कह रहे हैं?
बिल्कुल बिल्कुल उसका पूरा तैयारी करके रखे हुए हैं।
चलिए दर्शकों को मैं बता दूं कि यह जो सुनील जी अभी बात कर रहे हैं, युवा हैं और यहाँ पर पंचायत में कटहाँ पंचायत की जो स्थिति है जो इन्होंने बताई है, बड़ी गंभीर आरोप इन्होंने लगाया। ऐसे मैं दर्शकों को आपको पहले वीडियो में दिखा चुका हूँ, मुखिया जी से भी बात हमारी हुई है, उन्होंने भी अपने असर से बताया बात, साथ ही साथ जो तीसरे स्थान पर रहे उनसे भी हमारी बात हुई, जिसको भी आप वीडियो में देख सकते हैं। और सारी समस्याओं को भी मैंने दिखाया है कटहाँ पंचायत से, और अभी सुनील जी से बात हो रही है। इन्होंने भ्रष्टाचार को लेकर बात कही है और यह गंभीर आरोप लगाया है कि हर चीज़ में कमीशन सेट है, जिस कारण से विकास नहीं हो सका है। मैं दर्शकों से ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपको यह कैसा लग रहा है, क्या आप इन बातों को समझ रहे हैं, क्या इससे इत्तेफाक रखते हैं, तो कमेंट जरूर करें जिससे कि जानकारी और बेहतर और पुख्ता हो जाए। कमेंट करें चूँकि आप इस क्षेत्र से हमें जुड़े हुए हैं। सुनील जी एक बात बताएं, अभी जो चुनाव आने वाला है तो आपका जो भ्रष्टाचार का ही सिर्फ मुद्दा है या और कुछ विकास को लेकर भी प्लान किए हैं आप?
जी बिल्कुल विकास का काम होगा और हमको नहीं लगता है कि पाँच साल अगर हम उस सीट पर अगर हम काबिज होते हैं और पाँच साल अगर हमको मिलता है तो एक भी झोपड़ी का मकान आपको नहीं दिखेगा। सब लोग को पक्का का मकान हम दिलाने का काम करेंगे और मिलेगा ही मिलेगा। ज़रूरतमंद लोगों को ही नहीं मिला है वहाँ पर, जिसको ज़रूरत है उसको नहीं मिलता है, जिसके पास पैसा है उसको तो दे ही देगा, ले ही लेता है लोग, कमीशन दे करके ले लेता है।
हम्म। हम्म। जी, तो आप सबको पक्का मकान उपलब्ध कराएँगे।
लेकिन बिल्कुल कराएँगे सर, एक भी झोपड़ी आपको नहीं दिखेगा पाँच साल के अंदर अंदर में।
हम्म। हम्म। अच्छा, अभी हम लोगों ने पंचायत भवन पर भी देखा है कि वहाँ की भी स्थिति बड़ी बेहतर नहीं लगी। लोगों ने कहा कि आम सभा भी वहाँ नहीं हो रहा है, तो क्या आप, आप अगर आते हैं तो ऐसे तो आपको क्लियर पहले करें कि आप उम्मीदवार के रूप में आ रहे हैं, आपके पिताजी आ रहे हैं, कौन कौन आ आप स्वयं आएंगे, मुखिया आपके उम्मीदवार के रूप में, ठीक है।
मैं खुद आ रहा हूँ। स्वयं बिल्कुल आऊँगा।
तो यदि आप इस उम्मीदवार के रूप में आते हैं और लोगों का प्यार मिलता है, चूँकि हमारे दर्शक देख रहे हैं और आगे भी मैं इसे सवाल पूछूंगा आपसे आकर, तो क्या लगता है आप जब जीतेंगे तो आम सभा लोगों ने बताया कि वहाँ नहीं हो रहा है आपके पंचायत में, क्या आपको क्या जानकारी इस विषय में?
जी। जी, ये तो हमको बहुत पहले से पता भी है और हम लोग जान भी रहे हैं कि आम सभा नहीं होता है, जो भी होता है मुखिया जी के घर में ही होता है।
हम्म। हम्म,
और वार्ड जाते हैं, वहाँ पर चमचई करते हैं और काम करके निकल लेते हैं, क्योंकि कमीशन दे देना रहता है, पैसा ले लेना रहता है, वही काम होता है।
हम्म।
आम सभा की ज़रूरत वो लोग समझते ही नहीं है, जिसका ज़रूरत है वो काम वो लोग कुछ नहीं करते हैं।
अच्छा, तो इस बार जो है आपके यहाँ आम सभा होगा जब आप अगर संभावना बनती है, ऐसे संभावना है, मैं ये नहीं कहता कि आप ही जीतेंगे, लेकिन अगर कहीं आ जाते हैं, चूँकि लोकतंत्र है, लोगों का प्यार मिले, तो आप लेकिन आम सभा करवाएंगे ना, हर हर आम सभा?
जी बिल्कुल। एकदम सर, बिल्कुल आम सभा होगा, कोई भी कार्य ऐसा नहीं होगा जो बिना आम सभा के कार्य को कर दिया जाए।
चलिए,
सब लोग के सहमति से काम होगा और सारे जनता के ही विचार से जनता का ही काम होगा।
पक्का
वन एकदम निश्चित।
ठीक है। दर्शकों को मैं बता दूं कि इन्होंने आज अभी वादा किया चौपाल में कि अगर ये आते हैं तो ज़रूर है ज़रूर आम सभा करवाएंगे और आम सभा के माध्यम से ही सारी योजनाओं को लेकर समाज में आएंगे। तो ये भी एक बेहतर बात है और मैं आशा रखता हूं कि आप अपनी बातों पर खरा उतरेंगे। दर्शकों भी हमारे देख रहे हैं तो वो भी बुद्धिजीवी हैं, अगर ऐसी कोई बातें बनती है तो आप ज़रूर अपना कमेंट करेंगे। आगे आने वाले समय में भी हम इनसे आकर सवाल पूछेंगे। अब हम मुझे बताएं एक बार कि अभी आप देखा गया है गांव समाज में कि जाति पाति भेदभाव को लेकर के भी बहुत सारे वोट इधर से उधर हो जाते हैं, लोग कर देते हैं, इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे आपके समाज के लोगों को कि किस तरह बेहतर लोगों को वोट करें, क्या कहना चाहेंगे?
हमारे पंचायत के जो भी लोग हैं सारे लोग समझदार हैं, किसी के कहे हुए में कोई लोग नहीं है। सारे लोग अपने स्थिति के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में सोचने समझने का क्षमता रखते हैं और वे लोग गलत डिसीजन इस बार नहीं लेंगे। मुझे पूर्ण भरोसा है कटहाँ पंचायत की पूरी जनता पर कि वो लोग गलत डिसीजन नहीं करेंगे। जो भी डिसीजन लेंगे वो एकदम सर्वमान लेंगे, बेहतर लेंगे।
बेहतर, चलिए, तो ये इन्होंने अपनी बात रखी है, लगभग जो बात इन्होंने कहनी थी वो कह दी है। मैं दर्शकों को ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपको ये कार्यक्रम कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करेंगे। साथ ही साथ मैं ये भी ज़रूर कहना चाहूँगा कि अभी जो चुनाव आने वाला है 2021, पंचायत चुनाव, इसमें जाति पाति से ऊपर उठकर एक बेहतर उम्मीदवारों का चयन करें। कटहा पंचायत के लिए भी और बिहार के तमाम सभी पंचायतों के लिए मैं यही बात कहना चाहूँगा कि बेहतर उम्मीदवार का चयन करें। बेहतर उम्मीदवार जब आपके प्रतिनिधि बनकर आएंगे तो आपके पंचायत में विकास होगा। अपने हर एक मत का प्रयोग करें, ये भी जरूरी है। एक मत, एक एक मत कीमती है और एक मत भी अगर देखा गया है कि कहीं पर एक मत से हार और जीत हो जाती है तो आपके एक मत न देने से हो सकता है कि किसी दूसरे प्रतिनिधि का चयन हो जाए जो कि आपके समाज के लिए बेहतर ना हो। तो ज़रूर मत करें, ये हमारी आशा है। आखिरी में आपको हमारी शुभकामना है कि चलिए आप समाज के लिए सहयोग करने वाले हैं और आप क्या कहना चाहेंगे अपने दर्शकों को, अपने पंचायत की जनता को, खासकर अपने चुनाव को लेकर, वो बताएं।
सबसे पहले तो हम अपने कटहा पंचायत के पूरे जनता को हाथ जोड़कर प्रणाम करते हैं और यही हम कहना चाहते हैं कि आज से पहले जो भी हुआ, जो भी उन लोगों ने देखा, उसको देखते हुए आने वाले भविष्य में उस तरह की गलती न हो, बेहतर कैंडिडेट को देखें और उसको वोट करें।
चलिए, तो ये बात इन्होंने बड़ी बेहतर कही है। मैं ज़रूर कहूँगा, मैं बार बार कहता हूँ चौपाल में कि हर आदमी अपने दायित्व को समझे। आपके वोट से प्रतिनिधि का चयन होता है। अगर प्रतिनिधि ने गलत किया है तो कहीं ना कहीं आपने उसे वोट भी दिया है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि किसने गलत किया, किसने सही किया, चूँकि आपने जो किया वो बेहतर ही किया है, पहले भी आपने बताया है।
जी।
तो इस बार भी आप बेहतर का चयन करें, यही हमारी आशा है। और बेहतर प्रतिनिधि को वोट करें और हर एक एक वोट उसको करें। ऐसा नहीं हो कि आपका जो मत हो वो कोई लोग जात पर कर दें, कोई लोग बेहतर प्रतिनिधि पर करें, तो फिर बात गड़बड़ा जाती है। आप पूरे लोग मिलकर बेहतर लोगों का चयन करें, ये हमारी आशा है। तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए।
जी thanks.
चलिए दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी ऐसी खबर को लेकर हम लोग आते रहेंगे। हमारी आशा है कि ये जो पंचायत है कटहा पंचायत, इसमें बेहतर प्रतिनिधि का चयन होगा और हम लोग जो भी प्रतिनिधि होंगे आने वाले समय में उनसे फिर से सवाल पूछेंगे, हम लोग मिलकर पूछेंगे, क्योंकि हम भी जनता है, हम भी अगर आपका आप परेशान हो तो हम भी परेशान हैं। और Chaupal Samachar हर जगह पर जाकर आपको खबर दिखाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन रमेश कुमार के साथ में अभिषेक आनंद, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।